Hello friends, Kiran The Knitter पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको Round Neck कैसे डिक्रीज़ करते हैं इसके बारे में बताऊंगी। देखिए फ्रेंड्स, ये हम cardigan बुन रहे हैं, इसके काफ़ी सारे वीडियोस मैं पहले भी अपलोड कर चुकी हूँ। तो इस वीडियो में हम ये जो हमने नेक घटाई है ये लेफ़्ट साइड के पल्ले में मैंने घटाई है। तो अब मैं आपको राइट साइड के पल्ले में जो हमने बना लिया है नेक तक, उसमें मैं आपको ये Round Neck घटाना बताऊंगी। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये हमने पहले शोल्डर इसका डिक्रीज़ किया है। शोल्डर जो डिक्रीजिंग है मैं आपको ऐसे ही बता देती हूँ, चार, तीन, दो और एक, जो कि मैं हमेशा बड़े वाले स्वेटरों में यही रखती हूँ इसकी डिक्रीजिंग, क्योंकि इसमें बहुत बढ़िया डिक्रीजिंग आ जाती है। तो चार, तीन, दो, एक हर सिलाई में घटाते हुए मैं गई हूँ। तो ये शोल्डर डिक्रीजिंग होगी। उसके बाद हम इसकी नेक डिक्रीज़ करते हैं। तो इसमें मैंने Round Neck बनाया है, तो एक साइड की ये डिक्रीजिंग कर ली है मैंने लेफ़्ट साइड की। अब मैं राइट साइड के पल्ले में आपको इसका step by step अच्छी तरह से डिक्रीजिंग करना बताऊंगी, फिर हम इसकी नेक बुनेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बता देती हूँ कि ये जो cardigan है ये बड़ों के लिए है। तो बड़ों की जैसे जैसे ये हम इसकी डिक्रीजिंग करते हैं वो मैं आपको बताऊंगी। तो यहाँ पे पहले सवाल आता है कि डिक्रीजिंग जो है नेक की हम कब करेंगे। तो सबसे पहले देखिए हमने यहाँ पे शोल्डर कट कर लिया है चार, तीन, दो, एक, जो मैंने अभी आपको बताया है। यहाँ पे आपकी इसकी डिक्रीजिंग ख़त्म होती है, शोल्डर की डिक्रीजिंग। उसके बाद आप देखिए इतना और बुनेंगे, चार उंगल। चार उंगल बुनने के बाद आपकी इधर से नेक डिक्रीज होगी, यानी कि ये सीधा सीधा हिसाब है इसकी। ये देखिए सीधा सीधा हिसाब है, चार उंगल बुन लीजिए डिक्रीजिंग के बाद जब आपका शोल्डर डिक्रीज हो जाए। ये तो इसकी हो गई मेज़रमेंट। तो अब हम इसकी नेक डिक्रीज़ करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, राइट साइड के जो पल्ले की डिक्रीजिंग है वो सीधी साइड से होती है। ये देखिए सीधी साइड से हम यहाँ से बटन पट्टी से डिक्रीजिंग स्टार्ट करेंगे। और जो लेफ़्ट साइड का आपका पल्ला जो मैंने आपको पहले बताया है उसकी जो डिक्रीजिंग है वो रॉन्ग साइड से होती है, रॉन्ग साइड में पहली सिलाई आएगी। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये जो हमारे बटन पट्टी के फंदे हैं या तो हम इसको डाल के रख सकते हैं, वो इसको बुन लें यहाँ तक दस फंदों को और फिर इसको सेफ्टी पिन वगैरह में डाल के रख सकते हैं। तो नहीं तो आप इसको घटा सकते हैं, यानी कि बंद कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो हमारे पास दस फंदे हैं इसके बटन पट्टी के, इसको हम बाइंड कर देंगे। ये देखिए ज़्यादा ना इसको लूज़ रखना है, ना ज़्यादा इसको कस के रखना है। तो ऐसे करते हुए हम इसके दस फंदे जो हमारे बटन पट्टी के हैं वो पहले सबसे पहले हम करेंगे बाइंड ऑफ। आप चाहें तो इन फंदों को बुन के इसको सेफ्टी पिन में भी रख सकते हैं, वैसे भी इसका चल जाता है काम। तो मैंने शायद पहले भी एक आध वीडियो डाला है जिसमें मैंने ये जो फंदे हैं सेफ्टी पिन में भी रखे हैं। तो किसी भी तरह से आप कर सकते हैं। घटाना चाहें तो इसको घटा लें, यानी कि दस फंदों को घटा दें। ये देखिए ऐसे, ये देखिए ये हमारा लास्ट फंदा है, ये बटन पट्टी का ही है, यहाँ से हमारा पैटर्न स्टार्ट है। तो यहाँ से हम करेंगे, ये देखिए अभी भी हमारे नौ फंदे घटे हैं। जब यहाँ तक ये आ जाएगा तब हमारे दस फंदे घटेंगे। तो ये देखिए पूरे हमें काउंट करके दस फंदे बाइंड ऑफ करने हैं। ये देखिए अब ये हमारे यहाँ तक के पूरे दस फंदे बाइंड ऑफ हो गए हैं। तो यहाँ ये देखिए ये वाला फंदा हमारे पास आ गया है, ये दो उल्टे, एक उल्टा और एक ये वाला। तो अब आप ये पैटर्न पूरा ये बुन के आप कंप्लीट कर लीजिए। तो इसमें क्या करेंगे, जब आपका कोई भी पैटर्न हो तो आपको ये पैटर्न बंद करना पड़ता है। अब मैंने जैसे आपको इस पैटर्न में बताया हुआ है कि ये नौ के मल्टीपल में है, तो यहाँ तक आपको ये पैटर्न नहीं करना है, यहाँ भी नहीं करना है और यहाँ से घटाना भी नहीं, यहाँ से बढ़ेगा यहाँ से घटेगा, ये बिल्कुल भी आपको नहीं करना है, क्योंकि आपकी यहाँ से डिक्रीजिंग होगी तो आपके फंदे घटने बढ़ने का अंदेशा रहेगा, डर रहेगा। तो आपको ये कोई भी आप पैटर्न डालते हो तो आपको नेक जब आप स्टार्ट करते हो तो आपको पैटर्न बंद करना होता है। तो यहाँ पे ये देखिए मैं ऐसे ही बुन दूँगी, वो मैंने सीधा फंदा एक बुन दिया ये वाला, और ये मैं चार फंदे सीधे बुन दूँगी, क्योंकि आते टाइम ये फिर से हम इधर से बंद करेंगे तो इसको पैटर्न को चला के कुछ भी फ़ायदा नहीं है। ये देखिए ऐसे, ये मैंने यहाँ पैटर्न नहीं चलाया, आगे से मैं ये पैटर्न चलाऊँगी। तो आपको भी, आप मेरे पास कई क्वेश्चन आते हैं कि नेक के पास हम कैसे करें, तो आपको ऐसे ही जो आपके मल्टीपल्स के हिसाब से आपको वहाँ तक पैटर्न बंद करना होता है। तो यहाँ तक मैंने ये कर दिया। अब मैं ये रो पूरी कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसकी उल्टी साइड की भी सिलाई बुन ली है। अब मैं सीधी साइड में हूँ, तीसरी सिलाई में। तो यहाँ हम आगे फिर से फंदे घटाएंगे। ये देखिए ये वाला फंदा जो लास्ट फंदा है ये आपको बिना बुने ही उतारना है। ये आप देख सकते हैं कि ये मैंने बुना नहीं है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, आप फिर से डिक्रीजिंग करेंगे। यहाँ ऐसे दोनों फंदे हम उतार लेंगे। अगर ये फंदा हम उतारते हैं ऐसे ही तो इससे हमारे सीढ़ियाँ सी जो बन के आती हैं वो नहीं बनेंगी। ये देखिए ऐसे एक फंदा मैंने डिक्रीज़ कर लिया यहाँ पे, दो, तीन और ये चार। चार फंदे हम डिक्रीज़ करेंगे इस रो में। ये देखिए ऐसे। आप देख सकते हैं कि यहाँ सीढ़ी सी बन के नहीं आएगी, ये मैं पहले भी बहुत बार बता चुकी हूँ। रॉन्ग साइड से, उल्टी साइड से आप ये फंदा लास्ट वाला बिना बुने ही उतारोगे। ये देखिए तो चार फंदे इसमें मैंने डिक्रीज़ कर लिए हैं। आगे अपने हिसाब से आप पैटर्न बुन सकते हैं। तो यहाँ आपका पैटर्न मैंने बंद कर रखा है, आपको पता है, तो यहाँ तो हम नहीं बुनेंगे, ये सीधी सिलाई आ जाएंगे फंदे। और यहाँ से आप आगे अपना ये पैटर्न हम चला रहे हैं तो यहाँ से चला सकते हैं। तो ये मैं रो कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, पांचवी सिलाई में हम इसकी सीधी साइड है, अब हम घटाएंगे इसमें तीन फंदे। देखिए ऐसे, एक, दो और ये तीन। देखिए ऐसे। और जब भी आप रॉन्ग साइड से आएंगे तो ये लास्ट वाला फंदा बिना बुने ही उतारेंगे, तभी आपकी ये देखिए बिल्कुल स्मूथ चलेगी ये घटाई। ये देखिए ए, पहले हमने ये बटन पट्टी के फंदे घटा लिए, फिर हमने चार फंदे घटाए, अब हमने तीन फंदे घटाए हैं इस रो में। तो यहाँ पे हम आगे अपना जैसे हमारा पैटर्न है वैसे हम इसमें बुन सकते हैं। तो ये मैं रो ख़त्म करती हूँ, फिर मैं अगली सिलाई में आपको बताऊँगी। राइट साइड में हम ये इसकी सातवीं सिलाई है। एक बार मैं फिर से आपको दिखा दूँ कि आपको रॉन्ग साइड से ये वाला फंदा जो लास्ट वाला है ये बुनना नहीं है। ये देखिए मैंने एक बार अच्छी तरह से दिखा देती हूँ, बिना बुने ही उतारा है। ये देखिए यहाँ तक बुना है, ये बिना बुने ही आपको हर बार ऐसे ही उतारना है। तो चलिए इसमें हम घटाएंगे, डिक्रीज़ करेंगे दो फंदे। देखिए दोनों उतार लेंगे और यहाँ ऊपर से निकाल देंगे, एक और ये हो गया दो। दो फंदे डिक्रीज़ करेंगे इस रो में, देखिए ऐसे। उसके बाद हम अभी अब पैटर्न अपना चला सकते हैं जब तक चलता है, नहीं तो हम बाद में इसको बंद कर देंगे। अभी मैं ये चालू ही रहने देती हूँ। देखिए ऐसे जब यहाँ पे आएंगे फिर हम इसको बंद कर देंगे। तो ये मैं सिलाई पूरी कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। सीधी साइड में हम रो नंबर नाइन यानी कि नौवीं सिलाई, इसमें फ्रेंड्स हम फिर से दो फंदे घटाएंगे। ये देखिए ऐसे, एक घटा दिया मैंने और एक और घटा दिया। देखिए, दो दो फंदे हमने दो सिलाइयों में लगातार घटाए हैं। और मैं अब आपको यहाँ पे बता देती हूँ कि अगर आपके यहाँ पे फंदे ज़्यादा हैं तो आप दो दो करके दो बार और घटा सकते हैं, यानी कि चार सिलाइयों में आप दो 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 और दो ऐसे घटा सकते हैं। तो मेरे यहाँ पे फंदे कम ही हैं तो मैं अपने हिसाब से घटाऊंगी। तो यहाँ पे दो एक बार, दो एक बार मैंने घटा दिए हैं। अब मैं पैटर्न अपने हिसाब से ये बुन लेती हूँ। देखिए अभी भी ये थोड़ा सा चला सकते हैं तो यहाँ तक मैं चला लेती हूँ। नेक्स्ट रो में इसको बंद करना पड़ेगा। तो ये देखिए आप देख सकते हैं कि इसकी ये डिक्रीजिंग प्रॉपर आ रही है, गोलाई में बहुत सुंदर लगता है। अगर आपको डीप गला घटाना है तो आप, मैंने जैसे आपको बताया है, दो एक बार घटाए, दो एक बार घटाए, दो एक बार और घटा सकते हैं या चौथी बार भी दो घटा सकते हैं, तो ये थोड़ा और डीप हो जाएगा। तो चलिए ये मैं बुन लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। सीधी साइड में हम ग्यारहवीं सिलाई है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स डिज़ाइन हमें बंद करना पड़ेगा। तो यहाँ से हम एक एक फंदा घटाना शुरू करेंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया है कि अगर आपको डीप गला चाहिए तो आप दो फंदे एक या दो बार और घटा सकते हैं। तो मैं अब यहाँ से एक एक घटाना स्टार्ट कर रही हूँ, इससे गोलाई आएगी गले की। ये देखिए एक फंदा ही मैंने यहाँ पे घटाया है ऐसे, और हम अपने पैटर्न के हिसाब से ये रोब बुन लेंगे पूरी। तो यहाँ पे फ्रेंड्स अब अब यहाँ पे हमारे ये डिब्बी बंद हो गई है, तो हमारे नौ फंदों का पूरा पैटर्न बंद होगा, जैसे मैंने आपको पहले भी कई बार बताया है। तो यहाँ पे हम आगे ये वाला पैटर्न बंद करेंगे, यहाँ पे अब हम नहीं बढ़ाएंगे। अगर यहाँ पैटर्न चलाते रहे तो सारा गड़बड़ हो जाएगा, फंदे बढ़ने स्टार्ट हो जाएंगे। देखिए हमारी एक पूरी ये यहाँ से लेके यहाँ तक ये डब्बी नौ फंदों की है, तो ये और ये दोनों मिला के हमें बंद करना होगा। तो ये मैंने बंद कर दिया है। तो एक मैंने घटा लिया फंदा। तो अब फ्रेंड्स आपको एक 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 घटाना है। तो मैं अभी आप ये रो बुन लेती हूँ, फिर मैं आपको बताती हूँ। देखिए फ्रेंड्स यहाँ तक हमारी बारह सिलाइयाँ हो चुकी हैं। तो हमने कैसे किया था, पहले हमने ये घटाए, इसकी बटन पट्टी फंदे बंद किए, फिर चार तीन दो दो और एक। अब फ्रेंड्स हम एक एक फंदा हर बार घटाते जाएंगे जब तक हमारे पास यहाँ पे चौबीस या पच्चीस फंदे जो शोल्डर के लिए हमने रखने हैं उतने ना रह जाएं। और अगर फिर भी आपका ये शोल्डर कम रहता है तो आपको थोड़ा सा इसमें सीधा भी बुनना है। तो मैं आपको जो बुना हुआ है वो दिखाती हूँ, उसमें आपको अच्छा समझ में आएगा।
देखिए फ्रेंड्स, ये मैं आपको बना हुआ गला दिखा रही हूँ। यहाँ पे ये मैंने बटन पट्टी घटाई, फिर चार, फिर तीन, फिर दो, फिर दो। अब यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे आपको अच्छी तरह से दिख रहा होगा। यहाँ पे देखिए एक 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 ऐसे करते हुए मैंने काफ़ी सारे फंदे घटाए हैं। और यहाँ पे आपके 24 या 25 फंदे ऊपर शोल्डर के रह जाएं, उतना ही आप घटाइए। 24, 25, 26 जितने आपको यहाँ पे ऊपर रखने हो, इन तीनों में से कोई भी रख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे 24 फंदे ये ऊपर रखे हैं, ये देखिए। और यहाँ तक मेरी ये घटाई पूरी हो गई थी। उसके बाद थोड़ा सा मैंने सीधा भी बुना है अपना शोल्डर पूरा करने के लिए। ये देखिए शोल्डर भी हमें पूरा एक जैसा करना पड़ता है जितना हमें चाहिए होता है। तो अगर हमारा गला ये पूरा हो चुका है, यहाँ तक मेरा गला पूरा हो गया था, उसके बाद थोड़ा सा मैंने ये सीधा भी बुना है। तो यहाँ पे मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं काउंट करके आपको बताती हूँ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और ये बारह। अगर बारह को हम ये डबल करते हैं तो चौबीस फंदे ये मैंने यहाँ पे रखे हैं। तो यहाँ से देख सकते हैं थोड़ा सा मैंने सीधा भी बुना है। और यहाँ पे आप ये देखिए, आपको क्लोज से दिखा रही हूँ, ये एक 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 फंदे की घटाई है। ये देखिए यहाँ तक, यहाँ तक ये एक एक फंदे की घटाई है। तो आपको क्या करना है, मैं आपको दूसरे वाला दिखाती हूँ। एक बार मैं आपको करके फिर से बता देती हूँ। ये इसकी तेरहवीं सिलाई है। तो आपको क्या करना है, ऐसे लेने हैं दो फंदे और दो का एक कर देना है। एक एक फंदा घटाते हुए जाना है, तभी आपकी ये गले की गोल जो है शेप इसमें आएगी। आपके 10-12 फंदे घटेंगे गोल होके, तब एक एक करके, तभी इसकी शेप बन के आएगी। तो मैं आपको यहाँ पे फंदे भी बता देती हूँ मेरे पास अभी कितने पड़े हुए हैं, तो अभी कितने और हम एक एक करके घटाएंगे। तो ये सिलाई पूरी कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको फंदे एक बार काउंट करके बता देती हूँ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और ये बारह। बारह फंदे हमें यहाँ से रखने हैं। और यहाँ पे अभी हमारे पास घटाने वाले हैं दो, चार, छः, आठ और एक नौ। नौ फंदे अभी हम एक एक करते हुए घटाते जाएंगे। ये देखिए यहाँ तक अभी आपको घटाने हैं। नौ फंदे एक एक करते हुए घटाते जाएंगे चौबीस फंदे रहने तक। तो ये मैं एक एक फंदा घटा लेती हूँ हर सिलाई, जैसे मैंने आपको दिखाई, दो बार आपको दिखा दिया, ऐसे आप करते करते इसको घटाते जाइए जब तक आपके पास चौबीस फंदे रह जाएं और इसका शोल्डर भी पूरा हो जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, ये मैं कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने गले की जो डिक्रीजिंग है कंप्लीट कर ली है। एक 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 ऐसे फंदा घटाते हुए ये यहाँ पे हमारी डिक्रीजिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब मैं यहाँ पे आपको बताती हूँ कि मेरे पास 24 फंदे बच बच गए हैं जितने मेरे को चाहिए हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, बारह दून चौबीस हो गए, तो चौबीस फंदे बच गए हैं। अब यहाँ पे फ्रेंड्स मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ कि डिक्रीजिंग यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है, बट अभी शोल्डर जो है इसका कंप्लीट नहीं हुआ है जितना मेरे को चाहिए। अभी मेरे को सात, पाँच सात सिलाइयाँ और बुननी है जिससे मेरा ये शोल्डर कंप्लीट हो जाएगा। अभी ये शोल्डर छोटा है, जब आप इसकी कंप्लीट कर लेते हो कटिंग गले की तो आपको शोल्डर भी देखना है। गले की ये करते हुए, कटिंग करते हुए शोल्डर का भी ध्यान रखना है कि बढ़ ना जाए या घट ना जाए, घट ना रह जाए। तो यहाँ पे अभी मेरा कम है तो मैं इसमें और सिलाइयाँ बुन लूँगी। मैं दूसरे वाला दिखाती हूँ अभी आपको। देखिए फ्रेंड्स, ये लेफ़्ट वाला पल्ला है जो मैं आपको दिखा रही हूँ। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ तक मेरी डिक्रीजिंग कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ पे मेरे पास 24 फंदे रह गए थे जितने मेरे को चाहिए थे यहाँ पे। और यहाँ पे आके आप देख सकते हैं कि मैंने सात आठ सिलाइयाँ इसमें और डाली हैं ताकि मेरा शोल्डर जो है इधर से कंप्लीट हो जाए। तो मैं इसमें सात आठ सिलाइयाँ और डाल लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ एक बार अच्छी तरह से सारा। तो आपको शोल्डर का भी ध्यान रखना है और नेक का भी ध्यान रखना है, तभी आपका ये सही रहेगा। तो चलिए ये मैं कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पाँच छः सिलाइयाँ मेरी रह रही थी शोल्डर की, ये मैंने कंप्लीट कर ली है। अब मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये शोल्डर मेरा यहाँ से कंप्लीट हो चुका है और गले की जो डिक्रीजिंग है वो भी कंप्लीट हो चुकी है। तो मैं अब आपको माप के दिखा देती हूँ कि ये कितना बना है। सबसे पहले मैं आपको इसका शोल्डर माप के दिखा देती हूँ। ये देखिए, अब स्टार्टिंग से ही अगर हम मापेंगे तो यहाँ से ऐसे फोल्ड करते हुए आप इसको माप सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 9.9 इंच है और उस पर एक दो पॉइंट ऊपर हैं। तो ये हमारा शोल्डर कंप्लीट हो चुका है। अगर कोई मोटा पर्सन हो या हेल्दी हो तो उसमें आप 10 इंच का शोल्डर बना सकते हैं। तो अगर ठीक ठीक हो तो आप 9 या पॉइंट कुछ एक ऐसे शोल्डर बना सकते हैं। अब मैं आपको इसका गला मेज़र करके दिखाती हूँ। अब इसकी गले की गोलाई को मेज़र कर लेते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे इसको ऐसे गोलाई में अगर मापेंगे तो लगभग सात इंच, ये देखिए सात इंच इसकी गोलाई यहाँ पे गले की बन के आ गई है। तो ये गला बहुत बढ़िया बन के आएगा। अगर आप चाहें तो आप इसको थोड़ा सा डीप भी रख सकते हैं, यानी कि इससे पाँच छः सिलाइयाँ पहले भी गला घटा सकते हैं अगर आपको डीप पहनना हो। वैसे स्वेटरों का गला थोड़ा नेक के साथ हो तो बढ़िया लगता है। तो चलिए अब मैं आपको दोनों पल्ले दिखा देती हूँ।
इसी के साथ फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि दोनों पल्ले हमारे तैयार हैं। दोनों की ये डिक्रीजिंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है गले की। अब फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी नेक बनाना सीखेंगे। फंदे उठा के मैं आपको इसकी नेक बनाना बताऊंगी। तो चलिए अब आप ये बना लीजिए और please subscribe, like and share. Thank you.